Welcome back to Knowledge Refresher. आज की ये video culture of J&K जो कि सेकंड पार्ट है, इसका पहला पार्ट जो folk dances of J&K है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी का सेकंड पार्ट है ये tribes of J&K, Jammu Kashmir की जनजातियाँ। तो मुख्य जनजातियाँ जो जम्मू कश्मीर में पाई जाती हैं तो उसके बारे में ये वीडियो तो शुरू करते हैं। सबसे पहली जो ट्राइब है गद्दी ट्राइब जो जम्मू कश्मीर में पाई जाती है, ये एक इम्पॉर्टेंट ट्राइब है जो जम्मू कश्मीर की, साथ ही ये हिमाचल प्रदेश में भी पाई जाती है। ये जनजाति जो गद्दी ट्राइब्स हैं ये हिमाचल प्रदेश में भी पाई जाती हैं। Granted tribal status in 1991, 1991 में इनको ट्राइब का स्टेटस मिला था, जो इनको उन्नीस सौ इक्यानवे में मिला था। Population 46,489 population है, टोटल population जो जम्मू कश्मीर में इनकी एज पर सेंसस 2011। Mostly Hindus and some are Muslims, ज़्यादातर इसमें हिंदूज होते हैं, हिंदू जो हैं वो गद्दी ट्राइब में ज़्यादातर हिंदू होते हैं, लेकिन कुछ मुस्लिम्स भी होते हैं गद्दी ट्राइब में। ये गद्दी जो है जनजाति, इसमें मुस्लिम्स भी होते हैं। वर्शिपर्स ऑफ लॉर्ड शिवा, जो भगवान शिव हैं उनके ये पूजा करते हैं, ये उन्हीं के भक्त हैं ज़्यादा। इसमें गद्दी जो ट्राइब्स हैं ज़्यादा भगवान शिव की भक्ति करते हैं ये। Mainly found in Doda, Udhampur and Kathua. Doda, Udhampur, Kathua region है जो, इधर ज़्यादातर ये पाए, इधर पाए जाते हैं गद्दी ट्राइब्स। और हिमाचल प्रदेश में भी पाए जाते हैं, हिमाचल प्रदेश की भी फे, फेमस ये ट्राइब है हिमाचल प्रदेश की। लैंग्वेजेस जो गद्दी एंड उर्दू, जो ये भाषा बोलते हैं गद्दी एक इनकी अपनी लैंग्वेज है, जो अपनी भाषा है इनकी वो गद्दी है, और उर्दू भी बोलते हैं साथ साथ में ये। गद्दी ड्रेस, इनकी जो ड्रेस है वो क्या होती है, man chola and dora with white turban, women लुआंचिरी। जो इनकी ड्रेस है मर्दों की, जो आदमियों की ड्रेस है वो चोला एंड डोरा जो पीछे वाइट कलर की इन्होंने पहनी हुई है ये ड्रेस, इसको बोलते हैं with white turban, white colour की पगड़ी, सफ़ेद रंग की जो पगड़ी पहनी होती है इन्होंने, ये रही पिक्चर में आप देख सकते हैं, सफ़ेद रंग की पगड़ी पहनी हुई है। तो ये इनकी ड्रेस है, गद्दी, गद्दी जो होते हैं उनकी ड्रेस है ये। वुमेन लुआंचिरी जो इन्होंने ड्रेस पहनी है, वुमेन्स की ड्रेस को बोलते हैं लुआंचिरी, जो गद्दी ट्राइब्स की वुमेन होती हैं उन्होंने पहनी होती हैं। जो famous food radu rice, rice cooked in curd water. Famous food जो इनका खाना है, जो मशहूर खाना है इनका, वो है रेडू राइस। रेडू राइस होते क्या हैं, जो चावल दही के अंदर डाले होते हैं, दही का पानी होता है जो उसके अंदर डाले होते हैं, तो उनको रेडू राइस बोला जाता है। तो इसी तरह ये एक इंपॉर्टेंट ट्राइब है। तो इसमें क्वेश्चन एग्जाम इस तरह बन सकता है कि इनको tribal status कब मिला गया, मिला था, या फिर इनकी ड्रेस जो वुमेन की ड्रेस होती है उनको क्या बोलते हैं, ऑप्शन दिए होंगे तीन चार। तो इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम से पूछे जाते हैं। सिप्पी ट्राइब, उसके बाद नेक्स्ट ट्राइब है Sippy tribe. Unlike other nomadic tribes they have permanent houses. बाकी ट्राइब्स की तरह इनके पास अपना पक्का घर होता है, ये आगे पीछे घूमते नहीं है, सीजनल वेरिएशन या सीजनल के साथ घूमते नहीं है, इनके पास अपना परमानेंट हाउस, पक्का घर होता है, ये एक ही जगह रहते हैं।
Granted tribal status in 1991, 1991 में इनको tribal status इनको भी 1991 में ही मिला था। जिस तरह गद्दी ट्राइब को मिला था स्टेटस, उसी तरह इनको भी 1991 में ट्राइबल का स्टेटस मिला था। Population 5966, 5966 इनकी population है। ये कम है, इनकी population बड़ी कम है जम्मू कश्मीर में। मोस्टली हिंदू, ज़्यादातर इसमें हिंदू होते हैं। वर्शिप लॉर्ड शिवा, ये भी भगवान शिव की भक्ति करते हैं। जिस तरह गद्दी ट्राइब्स के पीपल जो लोग होते हैं वो भगवान शिव की पूजा करते हैं, उसी तरह ये भी भगवान शिव की पूजा करते हैं। Mostly found in Kathua district 17.15%, यहाँ पॉइंट आएगा। ज़्यादातर ये कठुआ डिस्ट्रिक्ट में पाए जाते हैं और इनकी जो परसेंटेज 78.15% ये कठुआ डिस्ट्रिक्ट में पाए जाते हैं। Other districts occupied are Doda, Udhampur. Doda और उधमपुर में भी इनके कुछ पाए जाते हैं, जो कुछ कुछ लोग इनके आगे population कम है तो इसी वजह से ये काफ़ी कम पाए जाते हैं इन जगह पे। उसके बाद नेक्स्ट है गुजर्स एंड बकरवाल्स। ये जो थर्ड लार्जेस्ट एथनिक ग्रुप है, ये तीसरा बड़ा ग्रुप है ये ethnic group after Dogra and Kashmiri. Dogras और कश्मीरियों के बाद ये तीसरा बड़ा ग्रुप है जम्मू कश्मीर का, Gujars and Bakarwals. Gujars are cattle herders, जो गाय वगैरह होती हैं उनके जो पालन पोषण करने वाले होते हैं उनको गुजर्स बोला जाता है, और बकरवाल्स उनको बोला जाता है शीप्स एंड गोट हर्डर्स, जो भेड़ और बकरियां जिन्होंने पाली होती हैं या उनके जो, जो उन्होंने पाली होती हैं तो उनको बकरवाल्स बोला जाता है। तो इनका मेन डिफरेंस यही है, जो गुजर होते हैं वो गाय वगैरह या भैंसें वगैरह उन्होंने पाली होती हैं, और जो बकरवाल्स होते हैं उन्होंने शीप्स और गोट जो भेड़ और बकरियां वो पाली होती हैं। गुजर्स की population है 9.8 लाख, 9.8 लाख इनकी population है, और बकरवाल्स की है 1.1 लाख, 1.1 लाख इनकी population है। तो एज़ कंपेयर टू बकरवाल वही गुजर्स, बकरवाल्स की population कम है। Granted tribal status in J and K in 1991, इनको भी 1991 में tribal status मिला था, ट्राइब्स का स्टेटस मिला था इनको। Mostly belong to Sunni Muslims, ये ज़्यादातर ये सुन्नी मुस्लिम होते हैं, ये गुजर्स और बकरवाल जो होते हैं ज़्यादातर सुन्नी मुस्लिम्स उससे बिलोंग करते हैं। ये जो मुस्लिम्स डिफरेंट मुस्लिम्स होते हैं, शिया सुन्नीस, तो उसमें से सुन्नी मुस्लिम ज़्यादा होते हैं इसमें। Found in Pir Panjal and Himalayan mountains, जो पीर पंजाल की पहाड़ियाँ जो बनियाल वाली साइड वहाँ पे, और हिमालयन माउंटेन्स जो बाकी माउंटेन्स है शिवालिक्स ग्रेट हिमालयास, तो वहाँ पे ये पाए जाते हैं। इसलिए जम्मू कश्मीर में ये थर्ड सबसे लार्जेस्ट ग्रुप है। Share same cycle of season movement, in winter moves to low hills of Shivalik ranges, in summers crosses Pir Panjal passes and enter Kashmir valley. तो इन दोनों की जो मूवमेंट होती है, जैसे सीज़न के साथ जो चेंज होती है, दोनों की सेम होती है, गुज्जर्स और बकरवाल दोनों की सेम होती है। सर्दियों में ये निचले इलाकों में आ जाते हैं, निचले जो पहाड़ियाँ होती हैं शिवालिक रेंजेस जो निचले पहाड़ी होती हैं वहाँ पे आ जाते हैं। हाँ, ऊपर जो हाइट हाई रेंजेस, माउंटेन रेंजेस होती है, वहाँ से ये लो माउंटेन रेंजेस में आ जाते हैं प्लेन इलाकों में। और गर्मियों में ये पीर पंजाल की पहाड़ियों पे क्रॉस करके कश्मीर वैली में चल जाते हैं, ज़्यादा पहाड़ी इलाकों में चल जाते हैं गर्मियों में। तो जिस तरह आपने देखा होगा रास्ते में भी काफ़ी ज़्यादा इनकी सीजनल मूवमेंट होती रहती है। अदर नेम्स आज़ाद, धोदी, बनारा एंड बनवासी, ये इनके नाम्स हैं जो बाकी इनको और नामों से बोला जाता है, आज़ाद, धोदी, बनारा, बनवासी। और काफिला, group of Gujars and Bakarwals in thousand that come together for nomadic journey. इनका जो हज़ारों की संख्या में जो उनका ग्रुप होता है गुजर और बकरवाल का, जो सीज़न के साथ ऊपर अप, अपसाइड हिल की तरफ या फिर प्लेन्स की तरफ आते हैं, तो उनको बोला जाता है काफिला बोला जाता है उनको। उसके बाद नेक्स्ट ट्राइब है Boto tribe, third largest tribal community after Gujjar and Bakarwal. जो गुजर एंड बकरवाल कम्युनिटी है उनकी population 9.8 लाख है गुजर की, और बकरवाल की 1.1 लाख। उसके बाद तीसरी बड़ी ट्राइबल कम्युनिटी जो जनजाति है तीसरी बड़ी, वो है ब-, ये बोटो ट्राइब। ये Ladakh की ट्राइब है, लेकिन ये जम्मू कश्मीर में मिक्स, ये कंबाइन ली हुई है, इसमें Ladakh की ट्राइब्स भी हैं और जम्मू कश्मीर की भी हैं। Granted tribal status in 1989, 1989 में इनको ट्राइब का स्टेटस मिला था, बोटो ट्राइब है जो। Population 91,495 ये इनकी population है, इतनी टोटल population है इनकी बोटो ट्राइब के जो लोग हैं उनकी। फॉलोअर्स ऑफ बुद्धिज़्म, इसमें जो ज़्यादातर फॉलोअर्स हैं वो बुद्धिज़्म के फॉलोअर्स हैं। जो बुद्धिज़्म, ये ज़्यादा बुद्ध धर्म को मानते हैं, जो इसमें बोटो ट्राइब में लोग होते हैं वो ज़्यादा बुद्ध धर्म को मानते हैं, उसी के फॉलो करते हैं ये बुद्ध धर्म को। बिलोंग्स टू मंगोलॉइड रेस, जो मंगोलियन रेस है उसको बिलोंग करते हैं ज़्यादातर, उसके उसके साथ इनका लिंक है जो मंगोलियन रेस है उसके साथ बोटो ट्राइब के लोग उसी के साथ जुड़े हुए हैं ज़्यादा, उसी की तरह दिखते हैं उनकी तरह। Reside along the bank of river Indus, जो इंडस नदी है उसके किनारे पे रहते हैं ये बोटो ट्राइब के लोग। स्पीक्स बोधी लैंग्वेज, और बोधी भाषा बोलते हैं ये, इन ये ज़्यादातर बोधी भाषा बोलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो है Balti tribe. Balti tribe ethnic group of Tibetan descent, जो तिब्बत है वहाँ का एथनिक ग्रुप है ये बाल्टी ट्राइब है, जो तिब्बत का एथनिक ग्रुप है ये। Granted tribal status in 1989, 1989 में इनको स्टेटस मिला था, ट्राइब का स्टेटस मिला था 1989 में। Population 51,918, इक्यावन हज़ार नौ सौ अठारह इनकी population है, टोटल जो population है। Majority Shia Islam while some are Sufiya, Noor Bakhshia and Sunni Islam. इसमें जो मेजॉरिटी पीपल होते हैं वो शिया इस्लाम से बिलोंग करते हैं, लेकिन कुछ इसमें सूफिया नूर बख्शिया भी होते हैं और कुछ सुन्नी इस्लाम से भी बिलोंग करते हैं। जो बाल्टी ट्राइब में मेजर मेजॉरिटी है वो शिया इस्लाम की है। Major population in Kargil and some in Leh, जो ज़्यादातर इनकी population कहाँ रह-, रहती है वो कारगिल में रहती है और कुछ लेह में भी रहती है। बाल्टी ट्राइब है जो बाल्टी जनजाति। स्पीक्स बाल्टी लैंग्वेज, ये, अ, J&K की लैंग्वेज है एक बाल्टी लैंग्वेज, तो Ladakh की है, ये Ladakh की है, लेकिन J&K और Ladakh पहले इकट्ठे जो था तो उसमें ये इकट्ठे ली जाती थी इनको। स्पीक्स बाल्टी लैंग्वेज, तो बाल्टी लैंग्वेज ये बोलते हैं। कान खास स्पिरिचुअल ट्रेनिंग स्कूल, जो इनके ट्रेनिंग स्पिरिचुअल ट्रेनिंग स्कूल, धार्मिक स्कूल होते हैं जो इनके, तो उनको कान खास बोला जाता है। बाल्टी ट्राइब के लोग होते हैं उनके जो स्पिरिचुअल ट्रेनिंग स्कूल्स होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ट्राइब है ब्रोकपा ट्राइब। ये पिक्चर में आप देख सकते हो ब्रोकपा ट्राइब के लोग इस तरह के दिखते हैं। Small community of Dard people, जो दर्द पीपल हैं जो Ladakh के, उनकी स्मॉल कम्युनिटी है ये, छोटी जनजाति है ये Brokpa tribe. Granted tribal status in 1989, इनको भी 1989 में मिला था ट्राइब का स्टेटस, जनजाति जो जम्मू कश्मीर Ladakh की जनजाति। Population 48,439, अड़तालीस हज़ार चार सौ उनतालीस इनकी population है टोटल जम्मू कश्मीर में। Predominantly Muslims and some are Buddhist, ज़्यादातर मुस्लिम्स हैं इसमें, लेकिन कुछ बुद्धिस्ट भी हैं। ब्रोकपा ट्राइब है जो ब्रोकपा जनजाति है। Mainly found in Da Hanu, Garkone, Chuli Chan, Baltit, ये Ladakh की जगह है, वहाँ ये पाए जाते हैं मैक्सिमम, मोस्टली ये वहाँ पे पाए जाते हैं। दा हानू जगह, गारकोन हो गई, चुली चन, बाल्टिक, यहाँ पे ये पाए जाते हैं। स्पीक्स ब्रोक्स ब्रोक्सत लैंग्वेज, ब्रोक्सत लैंग्वेज है जो वो ये बोलते हैं, ब्रोकपा ट्राइब के लोग ब्रोक्सत लैंग्वेज बोलते हैं। अदर नेम्स ड्रोकपा, दर्द, इनके जो और नाम से इनको बुलाया जाता है, जो फेमस इनका नाम है ड्रोकपा, और दर्द भी इनका फेमस नाम है जो इनका इस नाम से बुलाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट जो आती है पुरिगबा ट्राइब। पुरिगबा ट्राइब ये भी Ladakh की फेमस ट्राइब है, mainly found in Kargil, Ladakh में पाई जाती है। Classified as scheduled tribe in 2001, 2001 में इनको शेड्यूल्ड ट्राइब का जो स्टेटस वो मिला था। Population 39,101, उनतालीस हज़ार एक सौ एक इनकी population है। Predominantly Shia Muslims, other are Buddhist, ज़्यादातर इसमें शिया मुस्लिम्स होते हैं और कुछ बुद्धिस्ट भी हैं। स्पीक्स पूरी पुर्गी लैंग्वेज, तो ये लैंग्वेज कौन सी बोलते हैं, पुर्गी लैंग्वेज। तो ये सब जो बाकी फेमस तो यही ट्राइब्स थी जम्मू कश्मीर और Ladakh की कंबाइंड थी ये। इसी तरह और भी हैं लेकिन फेमस यही थी क्योंकि बाकियों की population बहुत कम है, ऐसे नेग्लिजिबल population है, तो उसी वजह से सबसे फेमस यही थी। And thanks for watching the video. Like, share and subscribe the channel for latest updates.